वल्कुम बैक टोन माय चनल आज का टॉपिक है वलिंज और बैंट्स जहां पर आप इंट्रा डे को स्विंग ट्रेट पर कैसे बदल सकते हैं या आप यही शी सोचिए आप सिंपल हावले चार्ट से कैसे बिटी एस्टी या स्विंग ट्रेट कर सकते हैं शिंपल शिंपल येक एंडल स्टिक को देखिए इस पे क्या आप अइडेणिफाइ कर सकते हैं लास्ट दो से अंदर यहां पे एक सिनारियो है यहां पे देखिए का कुछ डब्ल बॉट्म या डबल टाप का सिनारियो है कुच अईडेंट्ट पा हो रहा है एक तो सींपल सी बात है अगर double top बोल रहा हूँ तो top पे होगा जो कि यह अगर double bottom बोल रहा हूँ तो यहाँ पे okay simple सी बात है candle stick के साथ भी वो दिखता है okay लेकिन अगर आप bollinger bands use करें so inside और outside जो volatility है वो ज्यादा आप जान पाएंगे simple मैं आपको करके दिखाता हूँ यह scene देखिए simple बालिंज और ब्रेंड से पहले मैं आपको mark करके दिखा रहा हूँ market यह closing हुआ gap up हुआ फिर यह then I am top okay okay double top अबली चाट है अब यहाँ पे देखिए gap down और आपका का रेली स्टार्ट अगर नहीं भी हुआ होता तो आपका रेली कुछ इस तरह से होता ही होगा ओके अब देखिए वान इच आउटसाइट वान इच इंसाइट बॉलिंज और बेंट्स बॉलिटिलिटी डाबर्जन्स डबल बटम होगे अब यह आगी गैप है अगर जो एक्सपेटेबल मॉंडे को है वो गैप अगर हो गया दन यह रेली ओके आप सिच्चुसन यह है हम इसको फांड आउट कैसे करें थोड़ा सापको डीटेल नहीं में बता दे रहा हूं देखिए मर्केट जब यहां से गैप अप हुआ यह कैंडल को देखिए एक एक्जॉस्टन कैंडल यहां पे एक्जॉस्ट हो जाता है खुलता उपर से है और बड़ा सा रेट कैंडल होने के बाद नीचे वो तो एक अलगी टॉपिक है बट जो कैंडल स्टिक का भीव है वो एक आउटसाइड है जो क्लोजिंग है यह जो क्लोजिंग है देखिए एक आउटसाइड है और यह बाला जो बड़ा कैंडल है वो है इंसाइड ओके आउटसाइड और इंसाइड इसको कहते हैं बॉलिटिलेटे डिवर्जंस जो की बॉलिंजर बैंट्स पर यूज होता है ओके यह बॉलिंजर बैंड से बॉलिटिलेटी डाइबर्जांस बाकी पर आप आप आइडेंटिपाय करने सकते इसको ही कहते हैं वहां इच आउट सेट वहां इच इंसाइट आप देखिए डवल टॉप और यह सिंपल आप क्या करेंगे यह बेस है ओके इस बेस से आप 10 लाइन ड्रॉप कर लेंगे यह देखिए हो गया आप अगर एंट्री यहां पर भी ले नहीं सकते तो आपको सिंपली क्या करना है 15 में हावली चाट को आप 15 निट कर लेंगे यहां पर देखिए सॉरी कुछ इस्तरगा ही होगा ओके आपका ट्रेट यहां से रेडी हो पाएगा ओके यहां से एंट्री यह बड़ा केंडल से और आपका स्टॉप लोस जो है यह टॉप के उपर रहेगा सिदी सी बात है और यह आपका रेली अगर हावली time frame पे situation फिट नहीं होता तो हब try करेंगे कि छोटा time frame पे आए एसा नहीं कि हावली टाइम फ्रेम पर हम अगर अनलेसिस करेंगे तो 15 और 5 को गलती से भी देखेंगे नहीं ऐसा वाला सिच्वोसन नहीं है वो एंट्री के लिए सही होता है हावली पर कभी कभी सिच्वोसन बैठता नहीं है अभी उसी चीज को हम डाउन्ट्रेंड से देख अरे द्लाउन देखिए यह 13 से 14 का है अभी आ गया है 22 23 यही सीच्वोसन पे ट्रेट हो गया है सिंपूल सा कॉंसर्ट है टाप दाउन ने पहार ना मार कर रोगा है कर दो सिंप्वल सा कॉंसर्ट है यहां पर सपोर्ट बेस बनाया यहां पर स्पोपर पी सब्सक्राइब के बाद थोड़ा क्लोज करता है यह केंडल देख सकते हैं यह रेट केंडल आउटसाइड है यह ग्रिन केंडल को देखिए इंसाइड है और थोड़ा क्लोज करें आउटसाइड और इंसाइड डॉबल बॉटम यह ग्रिन केंडल स्टिक के साथ और एक कॉंफरमेशन यहां पर आपका एंट्री अब इसके नीचे आपका एसेड अब यह सिंपली देखिए ट्रेट देखिए अब सिंपल है कि यह तो अभी का ट्रेट है अभी तो यह स्कुईज खुल रहा है यह स्कुईज खुलने को है मंडे को एक्सपेटेशन जो है वह यह जो गैप है इसको फिल करेगा फिल करेगा फिल करने के बाद यह थोड़ा मोमेंटम है आगे के लिए अब आपको और एक चीज़ बता रहा हूं देखिए यहां पे जब अगर आपको किलारीटी से पता नहीं चल रहा है यह अगर लग रहा है कि आपको थोड़ा सा इंसाइड है अब सिंपली क्या करें अ अब यहां भी देखिए और फेक्ट हो रहा है यहां भी देखिए डावल बॉटम वान इच आउटसाइट वान इच इंसाइट यह आपका कॉंफर्मेशन इसके नीचे एसन ओके आप देखिए रेली स्टाट सिंपल सा कॉंसेप्ट है कोई इंडिकेटर अधर यूज करना नहीं पड़ेगा सिर्फ बॉलिंग और बैंट से ही आप परफेक्टली बीटी इस्टिटेट या स्रिंटेट कर सकते हैं ओके बस यह डवल टॉप और डवल फर टॉप को आदेटिफाई करके ओके सिंपूल है अगर आपको इस तरह का अगर कोई भी स्टाटीजी बोल हो आप डिरेक्टली वार्टसप कर सेकते हैं वहापे मैं आपको कॉंटेट करोगा ओके सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और सो कमेंट भी किजिए आपको कैसा लेगा पूरा मैं संग करने के लिए थैंक यू